हेलो माय यूट्यूब फैमिली, स्वागत है आप सभी का अर्चना किचन एंड ब्लॉग में। सो फ्रेंड, आज हम बनाएँगे एकदम फुल हंड्रेड परसेंट फूली फूली सी ये गोलगप्पे, फुचका, पानीपुरी, जो भी आप कहते हैं, हमारे यहाँ इसे phulki कहा जाता है। तो ये बिल्कुल एकदम घर का जो रेगुलर जो आटा होता है ना, खाने वाला, जिससे हम रोज़ रोटी बनाते हैं, उसी से आज हम ये phulki तैयार करेंगे। तो फ्रेंड, आप लोग भी ज़रूर बनाइएगा, क्योंकि 100% आपकी ये जो phulki है ना, आप आज मेरे बताए तरीके से बनाते हैं तो एक एक phulki गुब्बारे जैसी आपकी फूलेगी। आप देख रहे हैं, और बिना किसी मेहनत के, बहुत ज़्यादा मेहनत भी इन फुल्कियों को बनाने में नहीं लगेगा।
सो हेलो फ्रेंड, बैठे बैठे क्या करें, करना है कुछ काम, तो चलिए आज करते हैं कुछ phulki बनाने का इंतजाम। सो बताइए, बताइएगा मेरा डायलॉग कैसा लगा आप लोगों को। तो चलिए आज बनाते हैं ये आटे से phulki। गेहूँ का आटा है, वही जो हम लोग रोज रोटी बनाते हैं, उसी आटे से आज हम phulki बनाएँगे। तो चलिए देखते हैं कि आज बनता है कि नहीं बनता है, ठीक है।
सो फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पर हम आटे का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो आपको मेज़रमेंट का विशेष ख्याल रखना है। तो यहाँ पर एक कोई भी कप या कटोरी ले लीजिएगा जितना आपको phulki बनाना होगा। तो यहाँ पर मेज़रमेंट के लिए हम ये प्रोटीन में जो चम्मच आता है वो है, तो हम थोड़ा सा ही बनाएँगे क्योंकि मेरे मतलब कि कम लोग हैं खाने वाले, तो मैं थोड़ा ही बना रही हूँ। तो यहाँ पर हम चार चम्मच गेहूँ का आटा लिए हैं, ठीक है। चार चम्मच गेहूँ का आटा पूरा बराबर कर लीजिएगा, थोड़ा मेरा कम था तो मैंने और डाल लिया है। तो पूरा चार चम्मच यहाँ पर मेरा गेहूँ का आटा है। रेगुलर जो रोटी बनाते हैं वही गेहूँ का आटा है और कोई दूसरा आटा नहीं है। तो आप चार चम्मच मतलब चार कप अगर आपने गेहूँ का आटा लिया है तो एक कप भर करके आपको सूजी लेनी है, और जितना आपने सूजी लिया है उसका आधा आपको यहाँ पर मैदा लेना है। तो जो गेहूँ का आटा है उसमें सूजी मिक्स करने से आपकी phulki जो है एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी सी बनेगी, और मैदा मिक्स करने से थोड़ा सा उसका कलर मतलब फेयर होगा phulki का, नहीं तो और भी ज़्यादा काली काली सी phulki आपकी बनेगी, क्योंकि हम आटे से बना रहे हैं तो सेम कलर आएगा। जैसे आप पूड़ियाँ बनाते हैं तो कलर थोड़ा मैदे की अपेक्षा डाउन होता है, तो वैसा ही कलर आपका आएगा, इसलिए यहाँ पर आधा चम्मच हम मैदा लिए हैं। और उसके बाद नॉर्मल जो रूम टेम्परेचर का पानी होता है उसी पानी, वही पानी है, और मतलब इसे एकदम टाइट सा डो बनाना है, क्योंकि हम आटे की phulki बना रहे हैं तो थोड़ा सा भी आपका आटा गीला हो जाएगा ना तो फिर वो और भी गीला हो जाए, मतलब पसीजने लगेगा कहते हैं।
तो इसलिए आपको टाइट डो बनाना है और उसके बाद इस तरह से एक पॉलीथीन लेनी है और आपको जो डो है इस तरह से पॉलीथीन में बंद करके करीब आधे घंटे के लिए छोड़ देना है। तो आपको पॉलीथीन का ही इस्तेमाल करना है, यहाँ भींगा कपड़ा या कुछ भी नहीं चलेगा, क्योंकि फ्रेंड थोड़ा सा मतलब इतना भी आपके हेल्थ को ये ख़राब नहीं करेगा प्लास्टिक। तो इसलिए प्लास्टिक का ही इस्तेमाल करिएगा आप भी। और उसके बाद आधे घंटे के बाद आपको खूब मसल मसल करके आटा को गूँथना है। और फिर इस तरह से छोटी छोटी सी, जैसे कि आप रोटी बनाते हैं, उतनी बड़ी बड़ी लोइयों को तोड़ लीजिएगा। सारे ही लोई को तोड़ करके फिर से आपको लेना है एक प्लास्टिक। तो देखिए फ्रेंड आप एक एक टिप्स को फॉलो करिएगा तो ही आपकी phulki एकदम परफेक्ट बनेगी। तो इसे, इस लोई को भी आपको प्लास्टिक के अंदर ही रखना है मतलब किसी भी तरह से हवा नहीं लगनी चाहिए, नहीं तो पपड़ी सी बन जाती है। और कूलर पंखा कुछ भी नहीं चलाना है आपको जब आप ये phulki बना रहे हैं, क्योंकि पपड़ी बन जाएगी तो आपकी phulki फूलेगी नहीं। फिर उसके बाद एक लोई उठाइए, मसल मसल करके ऐसे लंबा करिएगा और उसकी बरियाँ तोड़ लीजिए। आप चाकू से कट भी कर सकते हैं। तो साइज़ देख रहे हैं मेरी phulki का कैसा, मतलब ये लोई का कैसा है, एकदम छोटी छोटी सी गोल गोल बनाए हैं। तो सारी लोइयों को बना लिए हैं। तो फिर उसके बाद आपको लेना है, हाथ में लगाना है थोड़ा सा ऑयल, कोई सा भी ऑयल ले सकते हैं, मस्टर्ड हो या कोई भी। और फिर से एक लोई उठाना है और इस तरह से उसको चिपटा कर देना है। तो जितनी भी आपने लोइयाँ बनाई होगी उसे इस तरह से चिपटा करते जाइएगा। और चिपटा करने के बाद भी आपको क्या करना है, इसे पॉलीथीन में ही डालना है, क्योंकि हम बता रहे हैं आपको किसी भी तरह से हवा नहीं लगना चाहिए, पपड़ी बिल्कुल भी हमारे आटे पर कोई लेयर नहीं आनी चाहिए। बस आप इस टिप को फॉलो करिएगा। उसके बाद जो है कि उसे भी प्लास्टिक में बंद कर दिए हैं। अब आप एक बिछावन ले लीजिए जहाँ हम phulki बना करके फैलाएँगे उसे। तो यहाँ पर हम ये चावल की बोरी का इस्तेमाल कर रहे हैं और अगर आपके पास चावल की बोरी नहीं है तो आप प्लास्टिक का इस्तेमाल करिएगा, वरना चावल की बोरी है तो आप चावल की बोरी का ही इस्तेमाल करिएगा, क्योंकि हम आटे से phulki बना रहे हैं। तो जो आटे से phulki बन मतलब हम बना रहे हैं ना, ये नीचे की तरफ पसीजती बहुत तेज़ से है, तो प्लास्टिक पे करने से क्या होगा, वो थोड़ी सी और गीली टाइप की हो जाएगी। इसलिए कोशिश करिएगा कि आप बोरी का ही इस्तेमाल करिए, चावल की बोरी का, और नहीं होने पर आप प्लास्टिक का इस्तेमाल कर सकते हैं।
और फिर उसके बाद देखिए मेरी मतलब इतनी सारी मेरी पूरियाँ बन गई हैं पानी पूरी के लिए। तो अब क्या करेंगे, इसको हम उसी बोरी पर देखिए फैला दे रहे हैं। मतलब एक दूसरे से चिपकना नहीं चाहिए फ्रेंड, एकदम अलग अलग आपको इस तरह से फैलाना है। क्योंकि जैसे अभी हमने इतना बना लिया ना तो अगर आप अभी तुरंत इन फुल्कियों को तलेंगे तो ये फूल तो जाएँगी लेकिन क्रंची नहीं होंगी, क्रिस्पी नहीं बनेंगी, बाद में ये जा कर के सॉफ्ट नरम हो जाती हैं थोड़ी देर बाद। इसलिए इन्हें इस तरह से फैलाना बहुत ज़रूरी है। इस तरह से आप phulki बना करके महीने भर के लिए भी स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी नरम आपकी phulki नहीं पड़ेगी। तो अब देखिए जितनी हम पूरी बनाए थे उसको फैला लिए हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे फ्रेंड, तो ये जो हम टावल लिए हैं तो इसे देखिए बिल्कुल भी हम गीला उला नहीं किए हैं, सी ऐसे ही हम इसके ऊपर डाल दिए हैं, ठीक है। तो ये एक कपड़ा आप भी डाल दीजिएगा। हम आटे की phulki बना रहे हैं इसलिए हमें गीला करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप अदरवाइज़ सूजी वगैरह की phulki बनाते हैं तो आपको थोड़ा सा गीला टॉवल मतलब हाथों में पानी के छींटे ले करके मतलब मार करके उसको थोड़ा सा नरम करना होता है बस। तो सारी मेरी बेल गई थी और इस तरह से फैला दिए थे। तो अब यहाँ पर आपको विशेष ख्याल रखना है कि जहाँ से आपने पूरियों को पहली बार फैलाया था वही पूरी आप पहली बार तलेंगे। कहने का मतलब है कि मतलब जितना हम पूरी लिए थे उसको बेलने में मुझे आधा घंटा लगा था, तो आपको आधे घंटे का रेस्ट देना है पूरियों को। तुरंत बना करके तुरंत हमें नहीं तलना है, आधे घंटे के बाद ही तलना है। और तलना भी शुरू करेंगे तो जिधर से आपने पहली phulki डाली थी उधर से ही हमें phulki को उठाना है। तो देखिए मेरी पहली phulki है और पहली ही phulki मेरी कितनी मतलब कि फूली फूली सी निकली है। एक एक phulki फ्रेंड आपके सामने मैं डाल रही हूँ, एक भी phulki मतलब कि मेरी जो है ना फुचकी नहीं निकली थी। कोई कोई phulki अगर होल हो जाएगा उसमें तो वही फुचका निकल जाएगा, वरना निकलेगा नहीं। तो आटे की phulki है फ्रेंड तो थोड़ा सा कलर डाउन होगा इसका, तो थोड़ा सा मतलब कि देखिए एकदम फुली फुली सी मेरी क्रिस्पी क्रिस्पी सी phulki एकदम बनी है।
सो फ्रेंड्स आप इस तरह से अपनी।
सारी फुल्कियों को तल लीजिएगा। बस तेल का भी विशेष ध्यान रखना है कि जो भी आप तेल ले रहे हैं phulki डालते समय वो एकदम धुआंधार हीट गर्म होना चाहिए। जब हीट गर्म रहेगा तेल तभी आपकी phulki जो है कि फट से फूल करके ऊपर आ जाएगी। तो इन सारे टिप्स का को आप फॉलो करिएगा, आपकी जो phulki है आटे की एकदम मतलब कि इसी तरह से क्रिस्पी क्रंची बनेगी और आप इसे महीना भर के लिए भी स्टोर करके रख सकते हैं। और आपकी जब phulki जो है कि वैसे तो आप इस टिप्स, मेरे सारे टिप्स को फॉलो करते हैं तो आपकी phulki तो बिल्कुल महीने भर भी नरम नहीं पड़ेगी। और अगर नरम पड़ भी जाती है तो मैं एक ऐसा उपाय बताऊंगी कि आप जब भी खाएंगे आपको phulki एकदम क्रंची ही मिलेगी।
इसे रखने का एक तरीका है। तो उसके लिए आपको मेरा नेक्स्ट वीडियो भी देखना होगा और मुझे फॉलो करना होगा, लाइक करना होगा, सब्सक्राइब करना होगा। सो फ्रेंड, प्लीज़ फ्रेंड, अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हैं ये phulki वाली, तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और वीडियो पसंद आती है तो कमेंट करिए। और मेरे चैनल पर अगर न्यू है, मुझे पहली बार देख रहे हैं, तो please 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 friend subscribe करके सपोर्ट ज़रूर करिएगा। तो एक phulki मैं आपको इस तरह से मतलब खा करके भी दिखा दे रही हूँ। तो आज की phulki की वीडियो इतनी ज़्यादा लंबी हो जा रही थी कि ये पानी और चोखे की वीडियो मैं नहीं दे पा रही हूँ, वो नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर से जाएगा, क्योंकि ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाती है तो भी आप लोग नहीं देखते हैं, स्किप कर कर के देख लेते हैं, तो उससे हमें कोई फ़ायदा नहीं होता है। तो फुल वीडियो देखा कीजिए फ्रेंड और सपोर्ट करिए। तो चलिए एक phulki खा कर के दिखा देती हूँ और मिलती हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप लोग अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। Bye bye.